हेलो एवरीवन, PARIKSHA GURU के यूट्यूब चैनल पर आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत है। आज हम लोग बात करने वाले हैं एक ऐसे टॉपिक के ऊपर जो आजकल बहुत ही चर्चा में है। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ NRA और CET की, एक ऐसा एग्ज़ाम जिसके बारे में कहा जा रहा है कि संपूर्ण राष्ट्र में केवल एक ही एग्ज़ाम अब से कंडक्ट कराया जाएगा। उसी के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स के साथ मैं तरुण जग्गा आप सभी लोगों का स्वागत करता हूँ। सबसे पहले अगर बात की जाए कि एक्चुअल में ये सब चल क्या रहा है, ये सब है क्या, तो अगर हम ध्यान दें तो ये जो 2014 में गवर्नमेंट आई उसने एक राष्ट्र एक पॉलिसी पर, यानी कि वन नेशन वन पॉलिसी के मोटो पर वर्क करना स्टार्ट किया और उसी के अंडर बहुत सारे चेंजेस किए गए, जैसे आधार कार्ड यानी कि वन नेशन वन आइडेंटिटी को लागू किया गया, उसके बाद one nation one tax policy जिसे हम जीएसटी के नाम से जानते हैं, और बहुत सारे ऐसे चेंजेस हुए। और इसी चेंज के अंदर अब एक नया चेंज जो 2021 से हमें देखने के लिए मिल सकता है, one nation one recruitment test, यानी कि एक राष्ट्र की एक ही भर्ती परीक्षा होगी। अब इसके बारे में बहुत सारे अलग-अलग व्यूज़ पेश किए जा रहे हैं। आज हम डिस्कस करेंगे उनमें से ही कुछ ऐसे पॉइंट्स को जो हमारे अब होने वाले कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में भी पूछे जा सकते हैं। जैसे बने रहिएगा वीडियो के साथ और एंजॉय कीजिएगा इस वीडियो को। सबसे पहले अगर हम बात करें तो one nation one recruitment test की पॉलिसी पर यह बेस्ड है। सेकंड थिंग अगर हम देखें तो एक एजेंसी, एक एजेंसी का एस्टेब्लिशमेंट किया गया है और उस एजेंसी का नाम दिया गया है NRA. एक सिंगल रिक्रूटमेंट इस NRA के द्वारा कराया जाएगा। NRA क्या है? National Recruitment Agency. एक एजेंसी है, एक इंस्टीट्यूट बनाया गया है जो हमारा CET कराएगी, Common Eligibility Test कराएगी। अब इसको 19 अगस्त 2020 को कैबिनेट द्वारा मंजूरी दी गई। देखिए शब्द आया है कैबिनेट, तो इसके बारे में थोड़ी सी अगर हम बातचीत करें, क्योंकि हमें जो अब एग्जाम हो रहे हैं उनके लिए भी कुछ ध्यान रखना है चीजों को। कैबिनेट शब्द इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में सिवाय इमरजेंसी के कहीं पर भी यूज नहीं किया गया है। जैसे हम कहते हैं ना कैबिनेट मिनिस्टर्स, ये एक जनरल टर्म में हम कहते हैं कैबिनेट मिनिस्टर। कॉन्स्टिट्यूशन में सिवाय इमरजेंसी के कैबिनेट शब्द का कहीं भी यूज नहीं किया गया है। मंत्रिमंडल को काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स कहा जाता है कॉन्स्टिट्यूशन में। तो हम अगर मूव करें कि भाई NRA क्या है, अगर NRA की बात करें भाई NRA क्या है, तो NRA एक सोसाइटी है, हमने अभी पढ़ा। तो NRA एक सोसाइटी है तो उसका रजिस्ट्रेशन हुआ होगा, उसका रजिस्ट्रेशन हुआ है सोसाइटी रजिस्ट्रेशन एक्ट 1860 के अंडर। पॉइंट को नोट कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है एग्जामिनेशन के पर्पज से कि सोसाइटी रजिस्ट्रेशन एक्ट 1860 के अंतर्गत NRA को रजिस्टर किया गया है। बात करें कि भाई कितना इसमें इन्वेस्टमेंट की आवश्यकता होगी या सरकार ने कितना अलॉट किया है इसके लिए, ये भी गवर्नमेंट एग्जाम के पर्पज से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन रहा है। सरकार ने पंद्रह सौ सत्रह दशमलव।
पाँच सात करोड़ तीन वर्ष के लिए प्रतिबंधित किए हैं, यानी कि आने वाले तीन सालों में इसके एस्टेब्लिशमेंट के लिए 1517 करोड़ रुपए खर्च किए जा सकते हैं। गवर्नमेंट ने इसको सैंक्शन कर दिया है। ठीक, तो ये Recruitment Agency के दो इंपॉर्टेंट पॉइंट जो मेरे अकॉर्डिंग लगते हैं मुझे कि आपको बताने चाहिए। बाकी Recruitment Agency है तो एक एजेंसी की तरह वर्क करेगी। अब एजेंसी क्या भाई, जैसे ssc एग्जाम कराता था, ठीक है, तो ssc एक एजेंसी हो गई जो एग्जाम को कंडक्ट करा रही है। ibps एजेंसी एक एग्जाम को कंडक्ट करा रहा है, ibps बैंकिंग के एग्जाम को कंडक्ट कराता है, ठीक, इसी तरह से railway. तो NRA ने इन तीनों ही मेजर एग्जामिनेशन को इसमें इंक्लूड किया है, ssc को, railway को और बैंकिंग को। इन तीनों सेक्टर के जो एग्जामिनेशन है वो NRA कंडक्ट कराएगा। अब, अब कौन से एग्जामिनेशन? केवल प्रीलिमिनरी एग्जामिनेशन यानी कि प्री एग्जाम जो होता है वो NRA कंडक्ट कराएगा और उसको उसने नाम दिया है Common Eligibility Test, CET, सामान्य पात्रता परीक्षा। तो जानते हैं इसके बारे में कि भाई CET kya hai। अब ये CET की अगर हम बात करें तो सबसे पहले इस साल से ये लागू नहीं होगा। सबसे पहली चीज ये समझनी है कि 2021 से प्रपोज्ड है, प्लान किया जा रहा है कि भाई 2021 से इसको लागू कर कर देखा जाए। अब क्या होगा, सभी एग्जामिनेशन जो मैंने अभी तीन बताए, ssc, बैंकिंग और railway, इनका एक ही प्री एग्जाम होगा और वो होगा computer based online test, CBT जिसे हम कहते हैं। ये अभी के लिए फिलहाल के लिए एक वर्ष में दो बार के लिए प्रपोज किया जा रहा है, यानी कि CET एक साल में दो बार होगा, टेंथ बेस्ड भी होगा, ट्वेल्थ बेस्ड भी होगा और ग्रेजुएशन बेस्ड भी होगा। अब क्वेश्चन ये अराइज होता है कि भाई अगर आप ग्रेजुएट हैं तो आप टेंथ बेस वाला भी दे सकते हैं, ट्वेल्थ बेस वाला भी दे सकते हैं, ग्रेजुएशन वाला भी दे सकते हैं। नहीं, जो आपकी मैक्सिमम क्वालिफिकेशन है उसी के एग्जाम में आप अपीयर करेंगे और नीचे वाले सभी एग्जाम में आप क्वालिफाइड माने जा सकते हैं उसी के अकॉर्डिंग। अभी फिलहाल के लिए प्रपोज हुआ है ईयर में दो बार कराना है, आगे चलकर ये तीन बार भी हो सकता है और एक बार भी हो सकता है। अब क्वेश्चन कैसे आएँगे, तो क्वेश्चन का पैटर्न वही रहेगा, मल्टीपल चॉइस होंगे, बस थोड़ा सा चेंज हो जाएगा क्या कि मल्टीपल लैंग्वेज में होगा, क्योंकि ऑल ओवर इंडिया केवल एक ही टेस्ट होना है, सिंगल टेस्ट होना है, तो मल्टीपल लैंग्वेज में इस टेस्ट को कराया जाएगा। इसका जो भी स्कोर होगा, क्वालिफाइंग स्कोर डिसाइड किया जाएगा, कट ऑफ डिसाइड की जाएगी, उसके बेस पर जो स्कोर अलॉट होगा वो तीन सालों तक वैलिड होगा। अब देखिए इसके क्या एडवांटेज मिलेगा आपको तीन साल तक स्कोर वैलिड होने का। जो लोग कैपेबल नहीं है कि भाई हर एग्जाम के लिए अलग-अलग फॉर्म बने, जैसे ssc कितने सारे एग्जाम कराता है, chsl कर-, कराता है, सीपीओ कराता है, सीजीएल कराता है, ibps के rrb के एग्जाम्स अलग होते हैं, क्लर्क अलग होता है, पीओ अलग होता है, तो इनके सबके अलग-अलग फॉर्म भरने पड़ते हैं, अलग-अलग पे करना पड़ता है, ट्रैवलिंग के लिए अलग-अलग खर्चा करना पड़ता है आपको वहां तक पहुँचने के लिए। अब क्या होगा, आप एक एग्जाम देंगे साल में, दो अपॉर्चुनिटी मिलेंगी आपको अभी फिलहाल के लिए। आपने उस एग्जाम को अगर एक बार क्वालिफाई कर लिया तो अगले तीन साल तक आपको कोई प्री एग्जाम देने की एटलीस्ट आवश्यकता नहीं है। तो प्री एग्जाम का जो एक्सपेंसेस और जो टाइम टेकिंग प्रोसेस था प्री एग्जामिनेशन का कि बहुत सारे एग्जाम हो रहे हैं, उसको रिड्यूस करने के लिए ये पॉलिसी को लाया गया है। तो तीन साल तक इसका स्कोर वैलिड होगा, उसके बेस पर आप कोई भी मेंस एग्जाम में अपीयर कर सकते हैं आगे।
और एक इंपॉर्टेंट चीज इसमें यह रखी गई है कि जो अटेम्प्ट्स हैं, मैक्सिमम अटेम्प्ट कितने दे सकते हैं, ऐसी कोई लिमिट नहीं रखी गई सिवाय एज बार के। एज लिमिट के अलावा इसमें अपीयर करने के लिए कोई भी रिस्ट्रिक्शन नहीं है कि हाँ इतने ही प्रयास में आपको इसको क्वालिफाई करना है। ठीक, एक और फैसिलिटी आपको मिलने जा रही है इसमें कि भाई हर डिस्ट्रिक्ट में एटलीस्ट एक एग्जामिनेशन सेंटर स्टेब्लिश करने का प्लान है। 117 एग्जामिनेशन सेंटर स्टेब्लिश किए जाने हैं नए। ठीक, तो गृह जनपद की सुविधा आपको पूरी पूरी मिलने की इस बार उम्मीद है CET लागू होने के बाद। ठीक, कंप्लीटली ऑनलाइन प्रोसेस है, यानी कि पेपर वर्क पूरी प्रक्रिया में कहीं पर भी नहीं होगा। ऑनलाइन ही फॉर्म आएंगे, ऑनलाइन एप्लीकेबल एप्लीकेशन आप सबमिट करेंगे, सब कुछ ऑनलाइन होना है, कुछ भी पेपर वर्क किसी भी तरह का नहीं होना है। हाँ, सिलेबस अभी डिसाइड नहीं है कि भाई आएगा क्या, लेकिन इतना मानकर चलिए कि जनरल एप्टीट्यूड ही आना है। जनरल एप्टीट्यूड का क्या हो गया, जैसे कॉमन मैथमेटिक्स के क्वेश्चन जो हर लेवल पर चल सकें। जैसे आप कहें भाई सीजीएल का एग्जामिनेशन का लेवल और बैंकिंग के एग्जामिनेशन का लेवल, सिलेबस, पैटर्न सब अलग है, इसमें अलग नहीं होना है प्री में। तो जब सेम करेंगे तो कुछ कॉमन चीजें निकलेंगी, जैसे रीजनिंग है, रीजनिंग सब में आती है, एप्टीट्यूड है, एप्टीट्यूड सभी में आता है। इसके अलावा वो जनरल अवेयरनेस को बढ़ा सकते हैं, मेंटल एबिलिटीज के क्वेश्चंस को बढ़ाया जा सकता है। तो सिलेबस अभी डिसाइडेड नहीं है, लेकिन हाँ कुल मिलाकर होना यही है। के लिए मेहनत में लग जाओ। देखो अगर आपको लगता है कंपटीशन बढ़ेगा तो कंपटीशन का तो भाई ये मान लो कैसे बढ़ेगा, पहले साल आप अपीयर करेंगे या जो भी कैंडिडेट अपीयर करेंगे उनका स्कोर कार्ड तीन साल के लिए वैलिड होगा, तो कंपटीशन तो एक्चुअल में दो साल बाद या एक साल बाद मेंस एग्जामिनेशन में बढ़ना है, क्योंकि जिनका स्कोर तीन साल तक वैलिड है वो तीन साल तक अपीयर करेंगे मेंस एग्जामिनेशन में विदाउट टेकिंग CET, और आपको CET देकर जाना पड़ेगा अगर आप क्वालिफाई नहीं होते तो। CET वाले भी विद्यार्थी आएंगे और जिन्होंने स्कोर कैप्चर कर लिया है यानी कि क्वालिफाई हो गए वो भी विद्यार्थी आएंगे। दो साल बाद कंपटीशन देखने के लिए मिलेगा मेंस एग्जामिनेशन में। तो यही अपॉर्चुनिटी है, यही एक मौका है, लग जाइए पूरी तरह से तैयारी में और क्रैक कीजिए इसी बार के एग्जामिनेशन को, या पहले ही CET के अटेम्प्ट में क्वालिफाई करवाने की पूरी कोशिश कीजिएगा। परीक्षा guru के साथ बने रहने के लिए थैंक यू सो मच।